Hello my dear friend, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। पहली जुलाई को क्या हो सकता है प्रेडिक्शन वीडियो मैं आपको आज निफ्टी की मदद से बता रही हूँ। और इसमें देखिए मैं छोटा सा ही वीडियो होगा आज। देखिए इसमें क्या सीन है कि ये जो ब्लू कलर की लाइन आपको दिखाई दे रही है, जो कि लेवल है two three nine six nine, two three nine six nine. अगर आपको मार्केट यहाँ पे संभलता हुआ दिखाई देता है, यानी कि यहाँ से आपको मार्केट कंसोलिडेट करके ऊपर जाता हुआ या फिर रिवर्सल लेता हुआ इस तरीके से ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है, तो मार्केट पुट में नहीं जाएगा। यहाँ से मार्केट फिर कॉल में जाने की स्थिति में रहेगा। मतलब ये है कि ये लेवल नहीं टूटना चाहिए मार्केट का। यहाँ कहीं भी खुल रहा है, यहाँ कहीं भी खुल रहा है, मान लीजिए, मगर मेन पॉइंट ये है कि इस लेवल से मार्केट ऊपर रहता है अगर, तो आप ये देखेंगे कि मार्केट कॉल की तरफ जाएगा। अगर ये लेवल तोड़ देता है तो ये जो लेवल है ये वाला, तो फिर आपको मार्केट यहाँ तक आता हुआ दिखाई देगा। और ये जो लेवल है ये है two three nine one zero, two three nine one zero ये लेवल है। देखिए डायरेक्ट मूव होने की वजह से यहाँ पे मार्केट में कोई एसएल नहीं है और यहाँ पे मार्केट में अच्छा सेलर बिठा रखा है और डायरेक्ट मूव होने की वजह से यहाँ पे भी मार्केट में कोई बायर नहीं है। यहाँ से बाइंग आपको दिखाई दे रही है, यहाँ पे बायर बैठा है मार्केट में, ओके। मगर ये जो मैंने आपको बताया ये क्रूशियल लेवल है, इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि आपको सिर्फ और सिर्फ ये जज आउट करना है कि क्या मार्केट इस ब्लू लाइन पे संभल रहा है। अगर नहीं संभल रहा है तो आपको फिर इस लेवल से बाइंग आती हुई दिखाई दे सकती है। और आप देख सकते हैं कि banknifty में भी यहाँ पे डायरेक्ट मूव की वजह से कोई एसएल नहीं है। ये भी एक डायरेक्ट मूव है banknifty में, इसकी वजह से यहाँ पे भी कोई एसएल नहीं है। तो अगर यहाँ पे फ्लैट ओपनिंग होती है तो ये आपको थोड़ा बहुत कंसोलिडेटेड होता हुआ दिखाई देगा, यानी कि एसएल क्रिएट करता हुआ दिखाई देगा। 52021 इस लेवल से आपको मार्केट में बाइंग आती हुई दिखाई दे सकती है। देखिए इसमें मैं आपको टेक्निकल उसमें एक बात बता देती हूँ। देखिए मार्केट क्या कर रहा है, मार्केट इस समय इस उसका सपोर्ट ले रहा है, ओके। तो मार्केट ने ये थोड़ा रेड रेड करके दिखाया तो यानी थोड़ा तो सपोर्ट दिखाया, मगर फिर भी सपोर्ट तोड़ा, I mean, मगर फिर भी अभी इतनी अच्छी तरीके से मार्केट ने सपोर्ट नहीं तोड़ा है। इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि ये, ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है ना, ये ग्रीन वाली दो बज के forty five minute, two forty five की जो ये कैंडल है, इसे मार्केट को नहीं निकालना चाहिए अगर मार्केट को कॉल में रहना है तो। इसका एंड पॉइंट क्या है, इसका एंड पॉइंट ये है 23969। तो इन बातों का आप ध्यान रखें और लाभान्वित हो। यही था मेरा वीडियो। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए और COMMENT ज़रूर कीजिए। इसी आशा के साथ आपसे विदा लेती हूँ। आप Telegram पे हमारा चेकआउट कर सकते हैं। Thank you very much.